क्या आपको पता है कि US के कई सारे hedge funds और लग-लग companies के आने वाले results को पहले ही पता कर पा रहे हैं किस company की ज़ादा sales होने वाली है किस company की कम sales होने वाली है इसे भी वो अच्छे से परक पा रहे हैं और future में होने वाली जो merger and acquisition की deals हैं उन्हें भी वो पहले ही पता कर पा रहे हैं यहाँ पर मैं insider trading की बात नहीं कर रहा हूँ एक ऐसी methodology की बात कर रहा हूँ जिससे कई सारे hedge funds अच्छा खासा पैसा कमा रहे हैं और यह same methodology आपको भी एक better investor 100% बना सकती हैं और इस method का नाम है alternate data तो आज के इस video में बात करेंगे कि alternate data होता क्या है कैसे यह काम करता है और कैसे इस से आप एक better investor बन सकते हैं और इस methodology पर काम करने के लिए आपको किस तरह सोचना होगा और किस तरह का data collection करना पड़ेगा नमस्कार मैं प्रसद आपका आज के इस video में स्वागत करता हूँ 2019 की बात है Eagle Eye नाम की एक company ने Prosper Insights and Analytics नाम की एक alternate data provider की मदद से अपने clients को एक prediction के बारे में बताया prediction ये था इस holiday season में US में Walmart का जो sales है वो उसके competitors जैसे की best buy, target और coal से बहुत जादा होने वाला है और particularly तीन categories में पहले थी toys, दूसरे थी electronics और तीसरे थे छोटी-छोटे बच्चों के कपड़े अब देखिए ये चेस उन्होंने कैसे बताई उन्होंने सबसे पहले कुछ survey किये कुछ पोल चलाए उन लोगों के जो जनरली इस तरह की shopping करते हैं और इन तीन products को जनरली बाय करते हैं अब य प्रेडिक्शंस थे वह सही साबित होने लगे तो धीरे-दीरे ओर प्रिड़ ऑफ टाइम इन्होंने अपनी जो डेटा प्रोसेसिंग है उसे बेटर बनाया और अपने प्रेडिक्शंस की जो लेवल है उसके एकुरसी है उसको भी बहुत बेटर बनाया और बाद में जो व लेकिन अल्टरनेट में यह सारी चीजों के अलावा जो चीज़ें होती उन पर ध्यान दिया जाता है जैसे के आपको एक एक्जामपल बता देता हूं जो अमेरिका मेक्जिको इन जैसी कंट्रीज में बड़ी एक्टिव है अब इन्हें अपने आउटलेट्स बढ़ाने थ जाधा ट्रैफिक मिल सकते हैं लेकिन कई बार यह चीज़ें हम अजम्शन की बेसिस पर करते हैं हमारे पस कोई स्ट्राउंड डेटा नहीं होता है जो हमें शॉर्शॉट यह बताए कि यहां पर अगर फ्रंचाइज आई तो बहुत जाधा चांस है से को चलेगा यह चलेग कि आपको किस लोकेशन पर अपनी फ्रंचाइज डालने चाहिए तो इसके लोगने उस लोकेशन के फुट फॉल को चेक किया कि कितने लोग उस एरिया से जनरली जाते हैं अब यहां पर इन्होंने इस ग्राप की मदद से उन्हें समझाया कि जो डार्क रेड कलर है यानि कि लोग पसन करते हैं और जो लोग वहां पर आथे वो इस एरिया से आते हैं ताकि यह भी बता चले कि वो मतलब उनकी income capacity क्या है तो इन सारी चीज़ों के basis पर उन्होंने Boston Pizza को लगबग 5 locations प्रोवाइड के कि इसमें से आप 2 select कर सकते हैं और ये कुछ best locations है Boston चीज़ा ने यही चीज़े follow कि जिसका उन्हें यहाँ पर बहुत फाइदा मिला वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बढ़ा दू कि हमारी दिवाली offer का कल last day है और इस दिवाली में हमारे सारी courses जैसे कि stock market, foundation course, fundamental analysis course इन पर आपको बहुत बड़े-बड़े discounts मिल रहे हैं अगर आप एक beginner है और share market को basic से लेकर advanced level तक सिखना चाहते हैं और इस दिवाली offer के खास बात ये कि इस सारे courses जो आप लेंगे उसमें आपको lifetime validity मिल जाएगे और हमारे सारे courses पर 5-day no questions refund policy है और यह हम इतने confidently इसलिए कह पा रहे है क्योंकि course के जो भी price है उसे काफी जादा value हमने यहाँ पर देने की कोशिश की है तो नीचे description और comment box में दीगे link पर click करके अभी इस course के लिए enroll कीजिए अब बढ़ते हैं अपने topic के तरफ same चीज Occidental petroleum के बारे में हुई बात है 2019 की जब Warren Buffett ने सबको surprise कर दिया ये बता कर कि बक्षा हैतावे Occidental petroleum में 10 billion dollar के shares खरीदने वाली है लेकिन कई सरे लोगों के लिए surprising news थी ये नहीं क्योंकि उन्हें already ये पता था तो डॉन बिलसंग जो के एक independent research firm Gordon Hisket Research के लिए काम करते हैं उन्होंने अपने clients को एक note भीजी एक information भीजी और उस information उन्होंने ये कहा कि Occidental petroleum के कुछ planes जो है वो पिछले कुछ टाइम से बक्षा हैताव कि जो owner है Warren Buffett उनकी city Omaha में जा रहे है अब इसके बाद उनने एक चीज़ पता चले कि यहाँ पर इन दोनों के बिच डील हो सकती है Warren Buffett इस company में investment कर सकते हैं अगर ये investment हो जाती है तो Occidental petroleum की price तुरण बढ़ जाएगी और अगर नहीं होती है तो किसी और reason से वो कम भी हो सकते हैं लेकिन इस data set ने उनने ये बताया कि यहाँ पर ऐसे सी possibility है कुछ clients ने फिर उस information के basis पर और information collect करना शुरू किया कि कि Occidental petroleum किसी investment की तलाश में है और फिर Warren Buffett से मिलने वो क्यों जा रहे है और कितने चांसे से deal पूरे होने के और उसके बाद इस business पर कुछ लोगों ने Occidental petroleum में इंवस्ट किया और जब ये deal अनौन्स हुई तो उन्हें उससे काफी फाइदा मिला अब यही चाज गोद्रेज और गोद्रेज के साथ भी हुई थी जब उन्होंने एक company को acquire किया था और तब भी गोद्रेज और गोद्रेज का एक जो plane था वो उस company की city में गया था जिसके basis पर information मिली थी कि उनके बीच discussions चल रहे हैं और गोद्रेज और गोद्रेज उस company को acquire कर सकती है अब देखे कुछ ऐसी companies US में इमर्ज हुई है जो सिर्फ jet tracking का काम करती है कुछ companies ऐसी है जो footfall tracking का काम करती है कुछ companies ऐसी है जो location basis पर काम करती है अब ऐसे ऐसे हर किसी ने alternate data की companies बनाई और particularly है hedge funds को ये data provide करते है जिसके basis पर hedge funds information collect करके उसके basis पर अपनी investment decision लेते है तो अगर हम alternate data की बात करें तो ये पूरी industry बनी है hedge fund के basis पर जो philalis data का इस्तेमाल करके investment कर रहे हैं अब ये देखकर कई सारे जो jet से उन्होंने अपने tracking को mask कर दिया जिससे कोई भी उन्हें track ना कर सके लेकिन 2011 में US में इसी ruling आई कि आप ऐसा नहीं कर सकते आपको अपने planes को unmask करना पड़ेगा अब जिसके बाद again जो alternate data agencies है वो उन्हें track करने लेकर उसके basis पर जो भी data आता है वो अपने clients को provide करने लेगे अब यह चीज़ें कहां तक advance चली कि आपको बढ़ा देता हूँ पहले क्या होता था Scuttlebird strategy के इस्तमाल किया जाता था और यह alternate data मेरे हिसाब से उसके advance strategy है Scuttlebird क्या होता है आसान शब्दों में आपको बढ़ा देता हूँ Scuttlebird strategy में generally कोई भी company की बेल्टे चावारी है इससे स्टारबक्स एक जितनी भी फ्रंचाइस होंगी तो उनके फ्रंचाइसी पैसे टारप यह इनृशव्पा लिए लुक्षाटा कीवי पीच कि जाती है वहां से डेटा किको अनुंगों वहां पर आ रहेे कि exactly ये देखना कि मान लेती कि Starbucks में कितने लोग जा रहे हैं CCD में कितने लोग जा रहे हैं तो इंडिया में इतने active नहीं है alternate fund क्योंकि इंडिया में hedge funds उतने नहीं है लेकिन US में इस तरह की चीजे देखी जा रही है कि जैसे दो competitors हैं किसके बास foodfall जादा है लेकिन जो भी लोग जा रहे हैं उनकी profile को देखने की कोशिश की जा रही है कि कौन से location से क्या वो corporate office से निकल कर वहाँ पर गये हैं या फिर घर से लोग जा रहे हैं जो भी है तो इस data की मदद से better information लेने के लोग कोशिश कर रहे हैं आप सोचेगे कि alternate data क्या सिर्फ jet tracking या फिर location या फिर foodfall tracking या फिर parking को ट्रैक करने यहाँ तक कि limited है नहीं इसके वी उपर चीजे चली गई हैं कई सारे drones पाए गए जो आज कल mall के बाहर की जो parking है उसे ट्रैक कर रहे हैं टेसला की production facilities को ट्रैक कर रहे हैं यहां तक यह चीजे बहुत एडवांस लेवल तक चली गई है इसके साथ important factor है जो धीरे-धीरे इमर्ज हो रहा है वह है social media यानि कि social media पर keywords की मदद से कई सारी alternate data companies यह ट्रैक करने के कोशिश कर रहे हैं कि किस चीज के इसे लिए उन्हें उन्हें उस टॉक को इतना खरीदा कि फाइनली वो हेज़फणी problem में आ गया और उन्हें उसमें बहुत बड़ा नुकसान हुआ तो एक company ने Reddit पर keywords की मदद से गेम स्टॉक की यह सारी चीजे अल्डेडी प्रेडिक्ट की थी कि ऐसे होने की chances बहुत जादा है जिसके चलते गेम स्टॉक की प्राइस बहुत जादा बढ़ सकती है तो इस लेवल पर यह चीजे चल रही है बहुत एडवांस लेवल पर और यहाँ पर मुझे लगता है कि क्रिटिकल थिंकिंग सबसे दाधा इंपॉर्डनेट है आपको अगर इस तर के ऑपरशनेटी देखनी है तो आप भी बड़ी आसाने से ढूंड सकते हैं किसी इंडस्ट्री में पर आपको क्रिटिकल ही सोचना पड़ेगा जो लोग सोच रहे हैं उससे अलग सोचना पड़ करेगा तो इंडिया में अगर बात करें तो बहुत ही कम कंपनी से जो अल्टरनेट डेटा पर काम कर रही हैं तो यहां पर बहुत बड़ा स्कोप है आप खुद के लिए यहां पर ट्राइब कर सकते हैं और आप इसमें कुछ ब्रेक्ट्रू लगाते तो हमें जरूर इमेल क कर सकते हैं अगर आप इसमें कुछ यानि प्रूफ आप कंसेट कोई प्रोवाइड करते हैं तो यह थी अल्टरनेट डेटा की कहाने जो धीरे-धीरे बहुत इमर्ज होगी अब हम बात कर तो आप में से कई सर लोगों लगा कि यह बहुत ही जादा एड़ांस बात हैं लेकि जहां पर lifetime validity आपको courses पर मिलें उनके link आपको नेचे description और comment box में मिल जाएगी अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए जादा जादा लोग के साथ शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी alternate data और जो भी advancement, sorry investment field के बारे में उनके बारे में पता चले Thank you so much for watching this video